पुलिस का ये मानना है कि सडक दुर घटनाओं से मृत्यू दर में काफी इजाफा होता है इसी को देखते हुए हम बेटकर नगर एस्पी ने एक नया नियम लागू कर दिया है कि बिना हेलमेट के बाइक सवारों को शहर की सीमा में प्रवेश नहीं मिलेगा जिसकी शुरुआत आज ट्रैफिक पुलिस ने अकबरपुर आयोध्या रोड पर शहर की सीमा से शुरू कर दिया है यहां तैना ट्रैफिक के जवान बिना हेलमेट के शहर में प्रवेश करने वालों की एंट्री पर पाबंदी लगा रहे हैं ट्रैफिक जवान बिना हेलमेट के बाइक चलाने वालों को हेलमेट पहनने के लिए जागरुक कर रहे हैं और जो लोग हेलमेट पहन कर बाइक की सवारी कर रहे हैं उन्हें सीमा के अंदर प्रवेश करनी की पूरी छूट भी दे रहे हैं लेकिन जो बाइक सवार बीना हेलमेट बाइक चला रहे हैं पुलिस उन्हें समझा कर वापस कर दे रही है वह इस बारे में सियो याता यात अशोग कुमार सिंग से जब बात की गई तो उनका कहना था कि हमारे देश में मृत्यु का एक प्रमुक कारण सरक दुर्घटना है और उसमें एक जो अहम रोल है कि दो पहिया वाहन पर जब लोग चलते हैं तो वो हलमेट नहीं पहनते हैं तो इस समय जनपद में जितने भी एसाई हैं और यातायत पुलिस उनलों को आउगत कराए गया है कि आप लोग अपने अस्तर से लोगों को जागरुक करिए कि जो भी दो पहिया वाहन से बाहर निकले वो हलमेट का प्रियोग अवस्य करें इसके दृष्टिगत जो इंट् आपके जीवन के लिए उन्हें जागरुक किया जा रहा है और इसका पहना मच्छा मिला है पूर्वांग फूट्स का पी ए पी ए प्रेम और पॉस्टिक अचार स्वाद डादी और नानी के हाँ थोका घरेलू पद्दती से बने शुद्ध एवं पॉस्टिक अचार आइटम्स भारत भर में होम डिलिवरे उपलब रेट्स एवंगा चार आइटम्स जानने के लिए वाट्सअप करें 8299-599-8299